वंदे पुरुषोत्तम। श्री श्री THAKUR ji के एक भक्त हुए अतुल दा। उन्होंने श्री श्री THAKUR ji से पूछा कि माँ की पूजा यदि हम करते हैं तो क्या उसमें सभी की पूजा हो जाती है? श्री श्री THAKUR ji ने कहा कि मातृभक्ति की नितांत आवश्यकता है, यही है सबकी जड़। पर पितृभक्ति मातृभक्ति इष्टानुग नहीं होती है तो वह सम्यक संवर्धना नहीं ला सकती है, क्योंकि माता पिता हम लोगों के अस्तित्व की सारी चीज़ों को आलोड़ित और आलोकित नहीं कर सकते। और यह इष्ट या पुरुषोत्तम अर्थात परम पूरक से ही संभव है। उन्हें ग्रहण कर चलने पर माँ बाप की सेवा भी भली भांति हो सकती है। जब पुरुषोत्तम आते हैं तो उस समय उन्हें ग्रहण करना चाहिए, चाहे वह किसी मत या पथ के ही क्यों न हो। सबको उन्हें पकड़ना चाहिए। वह मिलन तीर्थ होते हैं और होते हैं पूर्ण वेदी। कोई भी किसी भी अवस्था में उनका दिया हुआ नाम ले सकता है, उसमें कोई दोष नहीं है, उससे गुरु त्याग नहीं होता है। कुछ गुरु अपने दल को कायम रखने के लिए गुरु त्याग का भय दिखाते हैं। यह बात सिर्फ हिंदू में ही लागू नहीं हो सकती है, बल्कि हर संप्रदाय के लोग के ही वे उपास्य होते हैं। यदि मैं रसूल का भक्त बनता हूँ तो रसूल जिन्हें प्रेम करते हैं, प्रणम्य मानते हैं, उन्हें अस्वीकार कर हम कैसे चल सकते हैं? कुरान में है, जो प्रेरितों में विभेद करते हैं एवं किसी प्रेरित के प्रति विद्रोही होते हैं वह काफिर हैं। सांप्रदायिक विद्वेष को प्रश्रय देने का अर्थ है काफिरत्व या पातित्व को स्वीकार करना, चाहे ऐसा जो कोई क्यों न करे। पहले मुसलमानों के पीर के अनेक हिंदू शिष्य रहते थे, हिंदू साधु के अनेक मुसलमान शिष्य रहते थे, पर उसमें न कोई मुसलमान बनता और न हिंदू। विदाय हज में हजरत ने कहा है, जो अपने वंश को छोड़कर अपने आप को दूसरे का वंश कहकर प्रचार करता है, उसके ऊपर अल्लाह एवं उनके फरिश्ताओं एवं समग्र मानव जाति का अनंत अभिसंपात होता है। धर्म के नाम पर यह अपकर्म हो रहा है। जो मनुष्य को बचाएगा, पथ दिखाएगा, उसे यदि इस प्रकार विकृत बना दें तो क्या हम लोगों के लिए कोई रास्ता रहेगा?
धर्म के ऐसे विकृत रूप को देखने के फलस्वरूप मनुष्य को धर्म पर आस्था ही नहीं रही। भक्त कहता, माँ मंगल चंडी मुझे वर दो। माँ कहती है, मैं तो तुम्हारे लिए केवल निष्प्राण मूर्ति हूँ। ऐसी अवस्था नहीं रहनी चाहिए। अपने आचरण और जीवन में धर्म के स्वस्थ, स्वाभाविक रूप को प्रस्फुटित करना होगा, तभी धर्म का अस्तित्व मज़बूत होगा। सात्वती, जुलाई 2019, पेज संख्या 16 से। जय गुरु।
आप सभी दादा एवं माँ लोगों को मेरा जय गुरु। मेरा आज चार हज़ार सब्सक्राइबर पूरा करने के लिए और आप लोगों के सहयोग से मैंने THAKUR ji की बात चार हज़ार लोगों में घर घर पहुंचाई। इसके लिए आप लोगों को अनेक अनेक धन्यवाद। Thank you very much. जय गुरु।